प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हम चैप्टर वन की एक्सरसाइज कर रहे हैं और सबसे पहले जो आप बुक का पेज देख रहे हैं उस पर आपने Correct spelling जो है उनके गिर्द दायरा लगाना है। तो ये तीन कॉलम्स हैं, इनमें से हर कॉलम में जैसे वर्ड्स लिखे हुए हैं तो एक स्पेलिंग जो है वो सही है, जैसे play, clock, train, story and brother. अब आप ऐसे करें कि कॉपी पेंसिल लें, पहले खुद से Correct spelling लिखें, फिर मैं आपके सामने Correct spelling रखती हूँ। तो ये देखें, प्ले के जो है P L A Y play होता है, clock C L O C K clock होता है, और train T R A I N, story S T O R Y, और brother B R O T H E R. ठीक है, उसके बाद हम आते हैं ग्रामर की तरफ। आपको पता है कि नाउन नेमिंग वर्ड्स को कहते हैं, उर्दू में इसको इसम कहते हैं। जैसे जो है वो किसी जगह चीज़ के नाम को नाउन कहते हैं। जैसे इसमें पर्सन्स भी आ सकते हैं, प्लेसेस भी आ सकती हैं, थिंग्स भी आ सकते हैं और एनिमल्स भी आ सकते हैं। तो ये तो होगी नाउन की डेफिनेशन। अब आपके सामने ये थ्री सेंटेंस हैं, आपने इसमें से नाउन जो है उसको आइडेंटिफाई करना है। Where is my train, तो मेरी ट्रेन कहाँ है, तो इसमें नाउन क्या है, नाउन है ट्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है I like my house, तो इसमें नाउन जो है वो I like my home, home is a noun. और Saad is going to school in the morning, Saad person है तो ये भी नाउन है, और वो कहाँ पे जाता है, स्कूल, तो प्लेस is a school. तो हमने इसमें Correct spelling देखे और हमने नाउन सीखे। नेक्स्ट है match the given nouns with their picture. अब ये पिक्चर्स दी हुई हैं, नाम दिए हुए हैं, आपने इनको मैच करने हैं। अब तो आपको ये सारी बहुत अच्छी तरह आती होंगी, आप इसके साथ मैच कर लें। Boy, cow, ball, elephant, banana and girl. Next है look at the pictures and read the given pronouns. तो सबसे पहले हम Pronouns की डेफिनेशन देख देख लेते हैं। वो वर्ड जो कि नाउन को रिप्लेस करता है उसे प्रोनाउन कहते हैं। जैसे I am Umar, I am a boy, तो बॉय जो है इसमें जो है I am a boy, I Umar को रिप्लेस कर रहा है तो आई is a pronoun. और Mithu is a parrot, it is green, it is a pronoun. Haris is my brother, he is a good boy, he is a pronoun. तो ये सारी चीज़ें जो हैं he, she, you, we, they, ये जो हैं pronoun.
उसके बाद है fill in the blanks with the correct pronouns. तो she is a girl, she लड़की के लिए इस्तेमाल होता है तो इधर शी आएगा। He is a good boy, तो ही हम लड़के के लिए इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे ही आएगा। I am a teacher, वो खुद अपने बारे में बता रही है कि मैं एक टीचर हूँ तो आई आएगा। You are a student, दूसरा कोई बता रहा है कि तुम एक स्टूडेंट हो तो यू आएगा। और आप देखें बहुत सारे बच्चे क्लास में बैठे हैं तो उसकी जगह वो ही आएगा। और ये क्या है? रैबिट, खरगोश। तो जो नॉन ह्यूमन चीज़ें होती हैं उनके लिए इट इस्तेमाल होता है, it is a rabbit. उसके बाद है read the one syllable words, sun, van, hat, jug, cup, log. अब देखें कि इनके दो हिस्से नहीं किए जा सकते। सिलेबल कहते हैं one syllable, only one vowel is present, fish, run. और टू सिलेबल जिनके हिस्से किए जा सकें जैसे पेंसिल, कैंडल। तो अब आपको ये सारे जो वन सिलेबल वर्ड्स हैं इनको आइडेंटिफाई करना है, जैसे pet, cat, big, mat, milk, drink, ये सारे रेड बॉल, ये सारे वन सिलेबल वर्ड हैं। आपको सबक पसंद आया होगा, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।